नमस्ते किसान बाईयों मैं आज आपको एक वीडियो बताने जा रहा हूं उस वीडियो में हम जो किसाने अपने खेत में जो भी पेस्टी से डालते हैं युरियाडीएपी युरियाडीएपी डालने की वज़़े से हमारे खेत की मिट्टी उर्वरा सकती है वो बिल्कुल ना भी मित्र जीव ही ऑगयसे नाज हो रहा है आने वले वर्शों में ये कैमिकल खाद या यूरियाड बंद नहीं होगा हम सब किसान। ये यूरियाड फी बंद नहीं करेंगे। तो आने वाले थोड़े वर्षों में भारत की पूरी मिट्टी उर्वरा सक्ति है वो सारी खत्म हो जाएगी और उर्वरा सक्ति जो खत्म हो जाएगी तो इस मुट्टी पर कुछ भी दाना बार मिट्टी की अंदर से बाहर नहीं निकलेगा और ये युरिया डियपी की अपने खेट में कम से कम अपने परिवार के लिए खाने के लिए और हमारे जो भी वित्पाद हैं आपने खेट में तैयार करें मैं कोई वीडियो बताने जा रहा हूं इस यह शोचना चाहिए कि इस जहर की वज़े से मिट्टी में रहने वाले सुक्समजीव मर रहे हैं उसी तरह आने वाले समय में हमारे परिवार में से हमारे बच्चे भी इसी तरह मरेंगे यदि यह युरियाड यह भी खाद अपने खेद में हम पूरी तरह से उसका बैन नहीं करेंगे कि तब तक यह मिट्टी पूरी तरह नास होती रहेगी दिखिए यह पानी है और यह युरियाड यह पिखा दे यह मैंने पानी में डाला पानी में डाला और इसका मैंने यह गोल बनाया यह प्रयोग आप भी कर सकते हैं अपने खेद में और अभी आप देख रहें मेरे खेद में मैं वर्मी कंपोच खाद बना रहा हूं यह वर्मी कंपोच खाद के जो जो मारे मित्र जीव कह चुए हैं आप देख रहें जिन्दा है ठीक है यह पानी में जब में डालोंगा तो उसकी आप देखना आप देख रहें कि यूरिया डियेपी यह जहरी लिखाद में जैसे ही हमने इक केचुए डाले तो 18 से 20 सेकंड में यह पूरे केचुए तडब कर मर रहे हैं हम अपने खेट में एक छोटा कतल खाना चला रहे हैं एसे अन्य जिवो को जिसे बखवान ने जन्म दिया है एसे जिवो को हम मार कर हम बड़ा पाप कर रहे हैं देख रहे हैं कि 18 से 20 सेकंड में 18 से 20 सेकंड में ये केचुवा मर जाता है उसकी बोड़ी पूरी आप देख रहे हैं चैंज हो जाती है ये तडब कर मर गया आने वाले समय में इसी तरह ये यूरिया डीपिखाद अपने खेद में हम डालते रहेंगे तो पूरी मिट्टी बं गौम उत्र जो है जितनी बार भी हम पानी खेद में जाने देते हैं उतनी बार हम गौम उत्र डालें ठीक है तो गौम उत्र डालने की वज़े से मिट्टी की बुरुगरा सकती बड़ेगी गुरुपे हम सब किसान एक संकल पकर की येसे यूरिया डीपि जैसे खाद अपन रहे हैं और आने वाली पेटी इस जहर की वज़े से पूरी जिनकी की कमाई हमने जो इकट्टी की है वो सारी कमाई इसकी टीट मिट में ही चली जाएगी ये सारी कमाई की हुई है ये पाप करम करके हमने जो भी ये सारी कमाई की है वो सारी कमाई अस्पतालों में जाएगी हम सब किसान संकल्प करें कि ऐसे बगवान ने जिनों ने जर्म दिया है ऐसे जीवों को हम नमारे और अपने खेट में ऐसे जहरीले खाड़ना डाले क्योंकि ये हमारे बच्चे ही खा रहे हैं और इसी तर हमारे बच्चों की आने वाले समय में हालत होने वाली है